हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे सुपर टेस्टी पास्ता और ये बिल्कुल इंस्टेंट रेसिपी है, तो आप लोग ज़रूर इसे ट्राई करें, बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनने वाला है। यहाँ पर मैंने दो कप पास्ता लिया है और उसे उबलते हुए पानी में ऐड कर दिया है और फिर एक चम्मच सॉल्ट का ऐड किया है और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड किया है और इसे लगभग 80 परसेंट हम फुल फ्लेम पर कुक्ड कर लेंगे। और इस तरह से चलाते हुए बीच बीच हम इसे 80 परसेंट कुक्ड कर लेंगे। ये देखिए थोड़ी सी देर में आपका पास्ता 80 परसेंट जब कुक्ड हो जाएगा तो हम इसे ड्रेन कर लेंगे एक स्ट्रेनर से। और ये एकदम मार्केट स्टाइल आपका पास्ता तैयार होगा, बल्कि मार्केट से भी ज़्यादा यमी पास्ता तैयार होने वाला है, तो ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर मैंने 25 ग्राम बटर लिया है और बटर को हम मेल्ट कर लेंगे लो फ्लेम पर, क्योंकि हाई फ्लेम पर बटर बहुत जल्दी जल जाता है। और दो चम्मच हम इसमें चॉप्ड गार्लिक का ऐड करेंगे, इस तरह से बहुत ही फाइन चॉप्ड। और एक चम्मच हम इसमें जिंजर का ऐड करेंगे और 30 सेकेंड के लिए इसे अच्छे से भून लेंगे। इस तरह से जिंजर गार्लिक को आप बारीक सा कट करें, बहुत बारीक सा, और पीस कर बिल्कुल ना डालें क्योंकि उससे इतना अच्छा फ्लेवर आपका नहीं आएगा। आप जब चॉप्ड करके ऐड करेंगे तो उससे एक फ्लेवर बहुत अच्छा सा आता है। तो उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टू अनियंस चॉप्ड करी हुई अच्छे से, और इसको हम थोड़ा सा ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन हमें नहीं करना है, इस तरह से बस ये कलर आए, बस इतना करना है आपको। और एक बारीक कटी हुई कैप्सिकम लेनी है और यहाँ पर मैंने एक कैरेट ली है और इसको हम वन मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे। और इस तरह से चलाते हुए एक मिनट हमें इसे सिर्फ पकाना है, सब्जियों को बिल्कुल गलाना नहीं है हमें। और फिर हम बारीक कटे हुए चार टमाटर ऐड करेंगे, मीडियम साइज़ के ये टमाटर हैं। और उसमें फिर हम हाफ टी स्पून सॉल्ट का ऐड करेंगे और इस तरह से चलाते हुए इन्हें हम सॉफ्ट होते तक पकाएँगे, टमाटर के सॉफ्ट होने तक। और उसके बाद one teaspoon black pepper and half teaspoon chilli flakes add कर देंगे इसमें, और oregano half teaspoon, vinegar one teaspoon. और फिर हम इसमें ऐड करेंगे two tablespoon tomato ketchup का।
और फिर हम इसे लगभग एक मिनट और पकाएँगे ताकि सारे जो हमने फ्लेवर्स इसमें ऐड करे हैं उनका टेस्ट आ जाए इस ग्रेवी में। और इस तरह से आप एक मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर पका लें। एंड आफ्टर वन मिनट हम इसमें बॉइल्ड पास्ता ऐड कर देंगे और वन मिनट लो फ्लेम पर इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे और हमारा यमी सा पास्ता बिल्कुल रेडी टू सर्व है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें।